घर में विभिन्न तरह का पौधा तो हम लोग लगाते ही हैं, जिससे घर का वातावरण भी शुद्ध होता है। ऐसा माना जाता है कि कुछ पौधे लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। तो चलिए आज इस video में मैं यही कुछ ऐसे ही पौधे के बारे में आज बात करूँगी और वो पौधा मैं लगाने भी जा रही हूँ, जिससे घर में एक पॉजिटिव ऊर्जा आता है। ऐसा मान्यता है कि कुछ पौधे लगाने से घर में पॉजिटिविटी आती है। तो चलिए मैं आज एक ऐसे खास पौधे के बारे में आपको बताऊंगी। ऐसा मान्यता है कि जिस घर में यह पौधा होता है उस घर के लोगों को दीर्घायु प्राप्त होती है और उन्हें कई पापों से मुक्ति भी मिलती है। पुराणों में इस बात का उल्लेख भी है कि भगवान श्री कृष्ण ने यह पौधा इंद्र से युद्ध करके हासिल किया था और अपनी पत्नी रुक्मिणी को भेंट स्वरूप दिया था। उस समय से ही यह पौधा लक्ष्मी जी का पसंदीदा पौधा माने जाने लगा, क्योंकि रुक्मिणी जी माता लक्ष्मी का ही अवतार हैं। तो चलिए आज मैं वो पौधा आपको सामने दिखाऊंगी और वो लगाऊंगी भी। तो वो पौधा है parijat यानी harsingar. नाम तो काफ़ी ही खूबसूरत है, तो आप लोगों में से बहुत लोग जानते होंगे इस नाम को, तो अच्छी बात है। और जो नहीं जानते हैं तो चलिए उस पौधे को दिखाते हैं। और उसका मैं बहुत छोटा सा पौधा है तो उसको मैं लगाने जा रही हूँ और उसका हालत बहुत ही ख़राब है, तो अब उसको मैं केयर करके बड़ा करूँगी। इतनी सारी मिर्ची मैं तोड़ ली अभी अपने बगीचे से, तो अब मिर्ची नहीं खरीदनी पड़ती है मेरे को। और देखिए मैं क्या-क्या चीज़ धीरे-धीरे ऐड करूँगी, सब आपको शेयर करती जाऊँगी, तो video में बने रहिए और मैं parijat के बारे में बताऊँगी। तो ये देखिए harsingar का फूल जो लेफ़्ट साइड में कॉर्नर में लगाई हूँ, इस तरह का फूल खिलेगा। जो मेरे हाथ में पौधा देख रहे हैं वही है harsingar का गाछ। harsingar का एक और कहानी है कि ये जो है समुद्र मंथन में चौदह रत्नों में से ये ग्यारहवें स्थान पे निकला था, जिसे इंद्र भगवान ने अपने स्वर्गलोक में आंगन में इसे लगा दिए थे। तो वहाँ से फूल लेकर के आए थे कृष्ण भगवान, तो रुक्मिणी को दिए थे। तो वहीं पे सत्यभामा ने बोला था कि आप harsingar का गाछ ही धरती पर लेकर के आ जाइए। तो उन्हीं के जिद पे कृष्ण भगवान ने इंद्र भगवान से युद्ध करके ये पौधा धरती पर लेकर के आए। तब से harsingar का गाछ धरती पे है। तो चलिए आज मैं भी अपना घर में harsingar का गाछ लगा दी हूँ। अगर आप लोग भी चाहते हैं इसका बेनिफिट पाना तो आप लोग भी ज़रूर लगाइएगा। तो और देखिए मैं यहाँ पे क्या लगाई हुई हूँ। यहाँ पे देखिए गेंदे का गाछ लगा हुआ है, तो ये काफ़ी छोटा है। ये टेन रुपया में सिक्स ठो दिया था, तो मैं यहाँ पे लगा दी हूँ। और ये इसको बढ़ने में महीना दिन तो लग ही जाएगा।
तो और यहाँ बगल में जो देख रहे हैं साग बुना हुआ है, चने का साग है और इसी में सरसों बुना हुआ है। और ये सरसों चने के साथ में ही बुन दिए थे तो साइज़ में दोनों बराबर ही लग रहे हैं। और सारे पौधे को पानी दे दी हूँ, लेकिन चने को पानी नहीं दी हूँ, क्योंकि चने को पानी नहीं देना चाहिए, वो ऐसे ही बढ़ता है, उसको बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। तो देखिए मैं यहाँ पे पानी इसमें डाल दे रही हूँ और इसका गाछ में जो देख रहे हैं पत्ते चढ़ गए हैं कीड़े, तो उसको मैं यहाँ पे नीम ऑयल का स्प्रे करूँगी इसमें और इसको ठीक कर दूँगी। जैसे ही नीम ऑयल स्प्रे करूँगी ना तो इसमें जितने भी कीड़े खाए हुए हैं उस पत्ते को छोड़कर कोई भी पत्ते वो नहीं खा पाएगा। नया पत्ता जो निकल रहा है वो आराम से बढ़ेगा और अगर स्प्रे नहीं करेंगे तो इसको कीड़ा खाते रहेगा, पूरा ख़त्म कर देगा। यहाँ पे देखिए गुलदावदी का गाछ देख रहे हैं, तो ये गाछ भी काफ़ी अच्छा से ग्रो हो रहा है और इसमें थोड़े छोटे-छोटे कलियाँ भी आ गई है। तो और ये वाला गाछ देख रहे हैं जो अभी खिला हुआ है फ्लावर, तो ये मैं उठा करके लाई थी लगभग 10-12 दिन पहले, जिसमें एक भी फूल खिला नहीं था, लेकिन अभी इसमें दो ठो खिल गया है। और इसका भी बहुत अच्छा खुशबू आता है। आप इसके पास में जाकर थोड़ा सा हिला दीजिए तो बहुत अच्छा खुशबू आता है और मतलब बहुत सुंदर लगता है। आपके पास अगर होगा तो पता ही होगा और नहीं है तो आप लगा लीजिएगा। ये ठंडे के दिन में बहुत ज़्यादा खिलता है और इसको थोड़ा पानी की आवश्यकता ज़्यादा होता है। और सबसे कम पानी की आवश्यकता जो गाछ होता है वो बारहों मास वाला होता है, मतलब सालों फुलाता है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? अगर वीडियो थोड़ा सा भी नॉलेजेबल लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिए और फ्रेंड और दोस्तों में, परिवारों में वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट video में। Thank you friends, thanks for watching.